कैसे हैं दोस्तों? दोस्तों आज की कहानी उस आदमी की है जिसने कभी साइकिल पर घर घर अखबार बेचे, जिसने भारत के सबसे बड़े ओहदे को नवाजा, जिसने मिसाइल मैन बनकर भारत की ताकत बढ़ाई। जी हाँ दोस्तों, आज की कहानी डॉक्टर अबुल कलाम की है। दोस्तों मैं हूं अनुज और आप देख रहे हैं history mystery Hindi facts channel. कहानी शुरू करने से पहले फटाफट चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो कहानी शुरू करते हैं। दोस्तों, अपनी सरकार के गिरने से पहले बीजेपी के तानों से तंग आकर कि वो एक कमजोर प्रधानमंत्री हैं, इंदर कुमार गुजराल ने तय किया कि वो भारतवासियों और दुनिया वालों को बताएंगे कि वो भारत की सुरक्षा को कितनी इंपॉर्टेंस देते हैं। उन्होंने मिसाइल मैन नाम से मशहूर APJ Abdul Kalam को भारत रत्न से सम्मानित करने का फैसला किया। इससे पहले 1952 में CV Raman को छोड़कर किसी भी वैज्ञानिक को इस पुरस्कार के लायक नहीं समझा गया था। 1 मार्च 1998 को राष्ट्रपति भवन में भारत रत्न के पुरस्कार वितरण समारोह में कलाम बहुत नर्वस थे। अपनी नीली धारी की टाई को बार बार छूकर देख रहे थे। कलाम को इस तरह के फॉर्मल इवेंट से चिढ़ थी जहां उन्हें उस तरह के कपड़े पहनने पड़ते थे जिसमें वो अपने आप को कभी सहज नहीं पाते थे। सूट पहनना उन्हें कभी रास नहीं आया। यहां तक कि वो चमड़े के जूतों की जगह हमेशा स्पोर्ट्स शूज पहनना ही पसंद करते थे। भारत रत्न का सम्मान ग्रहण करने के बाद उन्हें सबसे पहले बधाई देने वालों में से एक थे अटल बिहारी वाजपेयी। वाजपेयी की कलाम से पहली मुलाकात अगस्त 1980 में हुई थी, जब तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने उन्हें और प्रोफेसर सतीश धवन को SLV-3 की सफलतापूर्वक लॉन्च के बाद प्रमुख सांसदों से मिलने के लिए बुलवाया था। कलाम को जब इस निमंत्रण की भनक लगी तो वे घबरा गए और धवन से बोले, सर मेरे पास ना तो सूट है और ना ही जूते, मेरे पास ले देकर मेरी चेरपू है। चेरपू तमिल में चप्पल को कहते हैं। तब सतीश धवन ने मुस्कुराते हुए उनसे कहा था, कलाम तुम तो पहले से ही सफलता का सूट पहने हुए हो, इसलिए हर हालत में वहां पहुंचो। मशहूर पत्रकार राज चिगम्पा अपनी किताब वेपन्स ऑफ the peace में लिखते हैं, उस बैठक में जब इंदिरा गांधी ने कलाम का अटल बिहारी वाजपेयी से परिचय करवाया तो उन्होंने कलाम से हाथ मिलाने की बजाय उन्हें गले लगा लिया था। यह देखते इंदिरा गांधी शरारती ढंग से मुस्कुराई और उन्होंने वाजपेयी की चुटकी लेते हुए कहा, अटल जी लेकिन कलाम मुसलमान है। तब वाजपेयी ने जवाब दिया, जी हाँ, लेकिन वो भारतीय पहले हैं और एक महान वैज्ञानिक हैं। 18 दिन बाद जब वाजपेयी दूसरी बार प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने कलाम को अपनी मंत्रिमंडल में शामिल होने का न्योता दिया।
अगर कलाम इसके लिए राजी हो जाते तो वाजपेयी को न सिर्फ एक काबिल मंत्री मिलता, बल्कि पूरे देश के मुसलमानों को यह संदेश जाता कि बीजेपी की सरकार में उनकी अनदेखी नहीं की जाएगी। कलाम ने इस प्रस्ताव पर पूरे एक दिन विचार किया। अगले दिन उन्होंने वाजपेयी से मिलकर बड़ी ही विनम्रतापूर्वक अटल के ऑफर को रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि डिफेंस रिसर्च और परमाणु परीक्षण कार्यक्रम अपने अंतिम चरण में पहुंच रहा है और वो अपनी वर्तमान जिम्मेदारियों को निभाकर देश की बेहतर सेवा कर सकते हैं। 2 महीने बाद पोखरण में परमाणु विस्फोट के बाद यह स्पष्ट हो गया कि कलाम ने वो पद क्यों स्वीकार नहीं किया था। 10 जून 2002 को APJ Abdul Kalam को अन्ना विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर कलानिधि का संदेश मिला कि प्रधानमंत्री कार्यालय उनसे संपर्क स्थापित करने की कोशिश कर रहा है, इसलिए आप तुरंत कुलपति के दफ्तर चले जाइए ताकि प्रधानमंत्री से आपकी बात हो सके। जैसे ही उन्हें प्रधानमंत्री कार्यालय से कनेक्ट किया गया, वाजपेयी फोन पर आई और बोले, कलाम साहब, देश को राष्ट्रपति के रूप में आपकी जरूरत है। कलाम ने वाजपेयी को धन्यवाद दिया और कहा कि इस ऑफर पर विचार करने के लिए उन्हें 1 घंटे का समय चाहिए। वाजपेयी ने कहा, आप समय जरूर ले लीजिए, लेकिन मुझे आपसे हाँ ही चाहिए, ना नहीं। शाम तक एनडीए के संयोजक जॉर्ज फर्नांडिस, संसदीय कार्य मंत्री प्रमोद महाजन, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू और uttar pradesh के मुख्यमंत्री मायावती ने संयुक्त संवाददाता सम्मेलन आयोजित कर कलाम की उम्मीदवारी का ऐलान कर दिया। जब डॉक्टर कलाम दिल्ली पहुंचे तो हवाई अड्डे पर रक्षा मंत्री जॉर्ज फर्नांडिस ने उनका स्वागत किया। कलाम ने एशियाड विलेज में डीआरडीओ गेस्ट हाउस में रहना पसंद किया। 18 जून 2002 को कलाम ने वाजपेयी और उनके मंत्रिमंडल के सदस्यों की उपस्थिति में अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। पर्चा भरते वक्त वाजपेयी ने उनके साथ मजाक किया, आप भी मेरी तरह कुंवारे हैं। तो कलाम ने ठहाकों के बीच जवाब दिया, प्रधानमंत्री साहब, मैं ना सिर्फ कुंवारा हूं बल्कि ब्रह्मचारी भी। कलाम के राष्ट्रपति बनने के बाद सबसे बड़ी समस्या ये आई कि वो पहनेंगे क्या। बरसों से नीली कमीज और स्पोर्ट्स शूज पहनने वाले कलाम राष्ट्रपति के रूप में तो वो सब पहन नहीं सकते थे। राष्ट्रपति भवन का एक दर्जी था जिसने पिछले कई राष्ट्रपतियों के सूट सिलते आया था। एक दिन आकर उसने डॉक्टर कलाम का भी नाप ले डाला। कलाम की जीवनीकार और उनके सहयोगी अरुण तिवारी अपनी किताब APJ Abdul Kalam a life में लिखते हैं, कुछ दिनों बाद टेलर कलाम के लिए 4 नए बंद गले के सूट सिलकर ले आया। कुछ ही मिनटों में हमेशा लापरवाही से कपड़े पहनने वाले कलाम की काया ही बदल गई। लेकिन कलाम इससे खुश नहीं थे। उन्होंने मुझसे कहा, मैं तो इस पर सांस भी नहीं ले पा रहा, क्या इसमें कोई चेंजेस किए जा सकते हैं? अब परेशान दर्जी सोचते रहा कि क्या किया जाए। कलाम ने खुद ही सलाह दी कि आप गर्दन के पास से थोड़ा सा कट दीजिए। इसके बाद से कलाम के इस कट के सूट को कलाम सूट कहा जाने लगा। नए राष्ट्रपति को टाई पहनने से भी नफरत थी। बंद गले के सूट की तरह टाई से भी उनका दम घुटता था।
एक बार मैंने उन्हें अपनी टाई से अपना चश्मा साफ करते हुए देखा तो मैंने उनसे कहा कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। उनका जवाब था कि टाई पूरी तरीके से उद्देश्यहीन वस्त्र है, कम से कम मैं इसका कुछ तो इस्तेमाल कर रहा हूँ। बहुत व्यस्त राष्ट्रपति होने के बावजूद कलाम अपने लिए कुछ समय निकाल ही लेते थे। उनको वीणा बजाने का बहुत शौक था। डॉक्टर कलाम के प्रेस सचिव रहे SM Khan ने बताया था कि वो वॉक करना पसंद करते थे, वो भी सुबह 10 बजे या दोपहर 4 बजे। वो अपना नाश्ता सुबह 10:30 बजे कर लेते थे, इसलिए उनके लंच में हमेशा देरी हो जाती थी। उनका लंच दोपहर 4:30 बजे के करीब होता था और जाहिर है फिर खाना वो रात के 12 बजे के बाद ही खाते थे। डॉक्टर कलाम धार्मिक मुसलमान थे और हर दिन सुबह यानी फर्ज की नमाज को पढ़ा करते थे। उन्हें कुरान और गीता पढ़ते हुए भी देखा गया था। वो स्वामी थिरुवल्लुवर के उपदेशों की किताब तमिल में पढ़ा करते थे। वो पक्के शाकाहारी थे और शराब से उनका दूर दूर का वास्ता नहीं था। पूरे देश में निर्देश भेजे गए थे कि वो जहां भी ठहरे उन्हें सादा शाकाहारी खाना ही परोसा जाए। उनको महामहिम या his excellency कहलाना भी कतई पसंद नहीं था। डॉक्टर कलाम को अपने बड़े भाई APJ Muthumarai से बहुत प्यार था, लेकिन उन्होंने कभी उन्हें अपने साथ राष्ट्रपति भवन में ठहरने के लिए नहीं कहा। उनके भाई का पोता कोलाम मोहिद्दीन उस समय दिल्ली में काम कर रहा था जब कलाम भारत के राष्ट्रपति हुआ करते थे, लेकिन वो तब भी मुनरिका में किराए के मकान में ही रहा करता था। मई 2006 में कलाम ने अपने परिवार के करीब 52 लोगों को दिल्ली आमंत्रित किया। ये लोग 8 दिन तक राष्ट्रपति भवन में रुके। कलाम के सचिव रहे PM Nair ने बताया था कि कलाम ने उनके राष्ट्रपति भवन में रुकने का किराया अपनी जेब से दिया, यहाँ तक कि एक प्याली चाय तक का भी हिसाब रखा गया। वो लोग एक बस में अजमेर शरीफ भी गए जिसका किराया डॉक्टर कलाम ने ही भरा। उनके जाने के बाद कलाम ने अपने अकाउंट से 3,52,000 रुपए का चेक काटकर राष्ट्रपति भवन कार्यालय को भेजा। दिसंबर 2005 में उनके बड़े भाई APJ Muthumarai, उनकी बेटी नाजिमा और उनका पोता कोलाम हज करने के लिए मक्का गए। जब सऊदी अरब में भारत के राजदूत को इस बारे में पता चला तो उन्होंने राष्ट्रपति को फोन कर परिवार को हर तरह से मदद देने की पेशकश करी। कलाम का जवाब था कि मेरा आपसे यही अनुरोध है कि मेरे 90 साल के भाई बिना किसी सरकारी व्यवस्था के एक आम तीर्थ यात्री की तरह हज करें और इसमें आप उनकी मदद करें। नायब साहब ने एक बार कहा था कि एक बार नवंबर 2002 में डॉक्टर कलाम ने मुझे बुलाकर पूछा, ये बताइए कि हम iftar भोज का आयोजन क्यों करें? वैसे भी यहाँ आमंत्रित लोग खाते पीते लोग ही होते हैं, आप iftar का कितना खर्च करते हैं? राष्ट्रपति भवन के आतिथ्य विभाग को फोन लगाया गया। उन्होंने बताया कि iftar भोज में मोटे तौर पर 2.5 लाख रुपए का खर्च आता है। कलाम ने कहा, हम ये पैसा अनाथालय को क्यों नहीं दे सकते? आप अनाथालयों की चुनिए और ये सुनिश्चित करिए कि ये पैसा बर्बाद ना जाए। राष्ट्रपति भवन की ओर से iftar के लिए निर्धारित राशि से आटे, दाल, कंबलों और स्वेटरों का इंतजाम किया गया और उसे 28 अनाथालयों को बच्चों में बांटा गया। लेकिन बात यहीं खत्म नहीं हुई।
कलाम ने मुझे फिर बुलाया और जब वो कमरे में वो और मैं अकेले थे, उन्होंने कहा, ये सामान तो आपने सरकार के पैसों से खरीदवाया है, इसमें मेरा योगदान तो कुछ भी नहीं है। मैं आपको 1 लाख रुपए का चेक और दे रहा हूँ, इसका भी उसी तरह इस्तेमाल करना जैसा कि आपने iftar के पैसों का किया है, लेकिन किसी को भी ये मत बताइएगा कि ये पैसे मैंने दिए हैं। डॉक्टर कलाम का मानवीय पक्ष बहुत मजबूत था। एक बार वो सर्दियों के दौरान राष्ट्रपति भवन के गार्डन में टहल रहे थे। उन्होंने देखा कि सुरक्षा गार्ड के केबिन में हीटिंग की कोई व्यवस्था नहीं है और कड़ाके की ठंड में सुरक्षा गार्ड की कपकपी छूट रही है। उन्होंने तुरंत संबंधित अधिकारियों को बुलाया और उनसे गार्ड के केबिन में जाड़े के दौरान हीटर और गर्मी के दौरान पंखा लगवाने की व्यवस्था करवाई। SM Khan ने एक और किस्सा सुनाया। एक बार मुगल गार्डन में टहलने के दौरान उन्होंने देखा कि एक मोर अपना मुंह नहीं खोल पा रहा है। उन्होंने तुरंत राष्ट्रपति भवन के वेटरनरी डॉक्टर सुधीर कुमार को बुलाकर मोर की स्वास्थ्य जांच करने के लिए कहा। जांच करने पर पता चला कि मोर के मुंह में एक ट्यूमर है, जिसकी वजह से ना तो वो अपना मुंह खोल पा रहा है और ना ही बंद कर पा रहा है। वो कुछ भी खा पी नहीं पा रहा और बहुत तकलीफ में था। कलाम के कहने पर डॉक्टर कुमार ने उस मोर की आपात सर्जरी की और उसका ट्यूमर निकाल दिया। उस मोर को कुछ दिनों तक ICU में रखा गया और पूरी तरीके से ठीक हो जाने के बाद मुगल गार्डन में छोड़ दिया गया। 15 अक्टूबर 2005 को अपने 74वें जन्मदिन के दिन कलाम हैदराबाद में थे। उनके दिन की शुरुआत हुई हृदय रोग से पीड़ित तंजानिया के कुछ बच्चों से मुलाकात के साथ, जिनका हैदराबाद के केयर अस्पताल में ऑपरेशन किया गया था। उन्होंने हर बच्चे के सर पर हाथ फेरा और उन्हें टॉफी का एक एक डब्बा दिया, जिन्हें वे दिल्ली से अपने साथ लाए थे। बाहर बैठे आंध्र प्रदेश के राज्यपाल सुशील कुमार शिंदे, मुख्यमंत्री राजशेखर रेड्डी और TDP के प्रमुख चंद्रबाबू नायडू इंतजार कर रहे थे। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि इन बच्चों को उनके ऊपर तरजीह क्यों दी जा रही है। अरुण तिवारी APJ Abdul Kalam की जीवनी में लिखते हैं, हुआ ये कि सितंबर 2000 में तंजानिया की यात्रा के दौरान कलाम को पता चला कि वह जन्मजात दिल की बीमारी से पीड़ित बच्चे बिना किसी इलाज के मर रहे हैं। वहां से लौटने के बाद उन्होंने मुझसे कहा कि किसी तरह इन बच्चों और उनकी माओ को दार एस सलाम से हैदराबाद लाने की मुफ्त व्यवस्था करो। उन्होंने तुलसीदास से बात करने के लिए कहा, जो उस समय एयर इंडिया के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हुआ करते थे। वो इस काम में मदद करने के लिए राजी हो गए। फिर केयर अस्पताल के प्रमुख डॉक्टर सोमा राजू और वहां के प्रमुख heart surgeon doctor Gopichand Mannam ने भी उनका मुफ्त इलाज करने के लिए तैयार हो गए। भारत में तंजानिया की उच्चायुक्त इव नजारो इन बच्चों की पहचान के लिए दार एस सलाम गई। 24 बच्चों और उनकी माओ को दार एस सलाम से हैदराबाद लाया गया। केयर फाउंडेशन ने 50 लोगों के ठहरने और खाने की मुफ्त व्यवस्था करी। ये सब लोग हैदराबाद में एक महीने तक रुककर इलाज कराने के बाद सकुशल तंजानिया वापस लौट गए।
जब कलाम का कार्यकाल खत्म होने लगा तो उन्होंने 1971 की लड़ाई के हीरो मार्शल सैम मानेकशॉ से मिलने की इच्छा प्रकट करी। वो फरवरी 2007 में उनसे मिलने ऊटी गए। उनसे मिलने के बाद कलाम को अंदाजा हो गया कि मानेकशॉ को फील्ड मार्शल जैसी पदवी तो दे दी गई, लेकिन उसके साथ मिलने वाले भत्ते और सुविधाएं नहीं दी गई। दिल्ली लौटने के बाद उन्होंने इस दिशा में कुछ करने का फैसला किया। फील्ड मार्शल मानेकशॉ के साथ साथ मार्शल अर्जुन सिंह को भी सारे बकाया भत्तों का भुगतान कराया गया, और वो भी उस दिन से जब से उन्हें ये पद दिया गया था। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ, एक नए किस्से के साथ, एक नए दिन में। अगर आप भी ऐसे किस्से कहानियों के शौकीन हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। फिर मिलेंगे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।